स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल मैथ्स अड्डा में। आज हम हाजिर हुए हैं एक नए वीडियो के साथ और बहुत ही ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर हाजिर हुए हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया है कि बिहार एस टी ई टी का एग्ज़ाम नौ सितंबर दो हज़ार बीस से इक्कीस सितंबर दो हज़ार बीस के ही बीच होगा, यानी कि नौ नौ दो हज़ार बीस से इक्कीस नौ दो हज़ार बीस के बीच में बिहार का एस टी टी का एग्ज़ाम बिहार का एस टी टी का एग्ज़ाम कंडक्ट कराने जा रही है। और बेल्ट्रॉन द्वारा एजेंसी जो चूजा चूज़ किया गया है वो T C S ion digital zone है, यानी कि T C S ion digital zone digital zone है। ये ये बिहार के बारह जिला में इसका एग्ज़ाम लिया जाएगा और इसे तीन पाली में लिया जाएगा, यानी तीन शिफ्ट में लिया जाएगा। अब देखिए, टी सी एस द्वारा ये कंडक्ट किया जा रहा है और बिहार के बारह जिला में, यानी कि पटना, भोजपुर, नालंदा, छपरा, मुजफ्फरपुर, ये सब बारह जिला में ये एग्ज़ाम लिया जाएगा। बारह जिला में ये एस टी टी का एग्ज़ाम लिया जाएगा और ये तीन शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा। तीन शिफ्ट में तीन शिफ्ट में इसका एग्ज़ाम होगा। पहला शिफ्ट आठ बजे से, सुबह आठ बजे से शुरू होगा। इसके लिए गेट ओपन होगा सात बजे, सात ए एम टू साढ़े सात ए एम तक, यानी कि सुबह सात बजे से साढ़े सात बजे के बीच में ही गेट ओपन होगा, आप एंट्री कर सकते हैं। और आठ बजे से एग्ज़ाम, और एग्ज़ाम ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। आठ बजे से एग्ज़ाम स्टार्ट होगा और एग्ज़ाम दो आवर तीस मिनट का होगा, टू आवर्स थर्टी मिनट का ये एग्ज़ाम होगा, ठीक है। और तीन पाली में होगा। पहला शिफ्ट पहला फर्स्ट शिफ्ट जो होगा वो आठ बजे होगा। सेकेंड शिफ्ट जो होगा सेकेंड शिफ्ट होगा आपका बारह बजे से, बारह पी एम से। इसके लिए आपको ग्यारह ए एम से लेके ग्यारह थर्टी ए एम तक आपको एंट्री कर जाना है, यानी कि दूसरा शिफ्ट के लिए आपको ग्यारह बजे से लेके साढ़े ग्यारह बजे तक एंट्री कर लेना है और एग्ज़ाम बारह बजे से स्टार्ट हो जाएगा। फिर यहाँ से ऑनलाइन एग्ज़ाम शुरू होगा बारह बजे से दो घंटा तीस मिनट के लिए, ठीक है। फिर थर्ड शिफ्ट जो है, थर्ड शिफ्ट आपका शुरू होगा चार बजे से। थर्ड जो शिफ्ट है वो शुरू होगा फोर पी एम से। इसके लिए गेट ओपन होगा three P M to थ्री थर्टी पी एम तक गेट ओपन होगा, ठीक है। यानी थर्ड शिफ्ट के लिए तीन पी एम से साढ़े तीन तीन पी एम तक गेट ओपन होगा, आपको एंट्री कर जाना है, ठीक है। इसके लिए बहुत ही रूल रेगुलेशन बनाया गया है कि आपको एग्ज़ाम सेंटर पहले एक दिन पहले देख लेना है। आपको जूता और मोज़ा पहन के नहीं जाना है, आपको चप्पल पहन के जाना है, ठीक है। और आपको एडमिट कार्ड तो अभी तक इशू का डेट नहीं आया है, हालांकि पच्चीस अगस्त तक इशू करने का डेट दिया गया था कि पच्चीस अगस्त तक आ जाएगा, लेकिन कल यानी कि उनतीस अगस्त को एक नोटिस आया है, उसमें बता दिया गया है कि एग्ज़ाम नौ तारीख नौ सितंबर से ही शुरू होगा, ठीक है। और मैं भी अपने अपने ज़िला में दे दें, ठीक है। अगर अपने अपने ज़िला में दे दे तो ठीक है, और तीन शिफ्ट में इसका एग्ज़ाम लिया जाएगा। चलिए, तो कौन कौन ज़िला में, बिहार के बारह ज़िला में जो सेंटर बनाया गया है बिहार का एस टी टी का, वो सेंटर हम देख लेते हैं। देखिए, बारह ज़िला में एस टी टी का केंद्र बनाया गया है। वो कौन कौन ज़िला है? पटना ज़िला है, भोजपुर ज़िला है, नालंदा ज़िला है, गया ज़िला है, छपरा है, वैशाली है, मुजफ्फरपुर है, औरंगाबाद है, दरभंगा है, समस्तीपुर है, भागलपुर है और पूर्णिया है। यानी कि ये बारह ज़िला में एस टी टी का केंद्र बनाया गया है। अगर आपका एग्ज़ाम जिस दिन भी पड़ता है, नौ सितंबर दो हज़ार बीस से इक्कीस सितंबर दो हज़ार बीस के बीच में कभी भी पड़ता है, तो आप अपना एग्ज़ाम सेंटर देख लें। एडमिट कार्ड पाँच दिन पहले, यानी कि एग्ज़ाम के पाँच दिन पहले आपको मिलेगा, ठीक है। एक चीज़ और बात है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने अभी तक बिहार के एस टी टी का सिलेबस जारी नहीं किया है। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है हम छात्रों के लिए, जो छात्र तैयारी करते हैं, ठीक है, उनके लिए बहुत ही दुर्भाग्य दुर्भाग्यपूर्ण है कि अभी तक एस टी टी का सिलेबस नहीं पता है हमें। एस टी टी का सिलेबस हमें अभी तक बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जारी करके नहीं बताया है, क्योंकि जो पिछला एग्ज़ाम हुआ था, जो एग्ज़ाम कैंसिल्ड हुआ, उसमें यही लफड़ा था कि हिस्ट्री के हिस्ट्री जिसका ऑनर्स था उसका पॉलिटी का ये आ गया था। इस तरीके से उसमें भी धांधली हुई थी कि सिलेबस किसी, मेरा जो ग्रेजुएशन में सिलेबस अलग है, मान लीजिए मेरा मैथ है, ठीक है, तो मैथ का पोर्शन ज़्यादा होना चाहिए या मैथ से रिलेटेड पूछना चाहिए, तो इस टाइप का क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, तो इस पे भी हुआ था। और कदाचार मुक्त, इस बार तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति कह रही है कि कदाचार मुक्त परीक्षा होगी। पिछले बार पेपर आउट भी हो गया था, बहुत जगह हंगामा भी हुआ था, तो इस वजह से भी कैंसिल हुआ, ठीक है। तो इस बार देखिए एस टी टी क्या करता है और विद्या बिहार विद्यालय परीक्षा समिति क्या करती है, ये देखना है। आने वाले दिनों में हम देखेंगे, जब एग्ज़ाम शुरू होगा तो हमें पता चलेगा कि क्या एग्ज़ाम कदाचार मुक्त हो रहा है या नहीं हो रहा है। बहुत सारे टीम को गठन किया गया है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा, लेकिन देखते हैं एग्ज़ाम होने के बाद। लेकिन बिहार एस टी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को एस टी टी का सिलेबस अभी भी जारी कर देना चाहिए ताकि स्टूडेंट रिवीजन अपना सही से कर सकें और वो सिलेबस के अकॉर्डिंग ही जा सकें, ठीक है। नहीं तो फिर ऐसा ना हो कि फिर ये एस टी टी भी री एग्ज़ाम ले और इसमें भी कुछ त्रुटि रह जाए और बच्चों के साथ खिलवाड़ कर रही है बिहार एस टी टी, ठीक है। तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को अभी भी अभी भी टाइम है, दस दिन पंद्रह दिन जो भी टाइम है, इसमें सिलेबस जारी कर देना चाहिए ताकि स्टूडेंट को कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। और इसमें जूता और मोज़ा पहन के नहीं जाना है, इस एग्ज़ाम में जूता मोज़ा पहन के नहीं जाना है, ठीक है। जहाँ तक हो सके आप चप्पल पहन के जाएं, हाफ टी शर्ट पहन के जाएं, ठीक है। और अपना सैनिटाइज़र अपने साथ ले जाएं। इस कोरोना काल में, इस खतरनाक महामारी में हमें सेफ भी रहना है, तो अपना सेफ्टी खुद करें क्योंकि सरकार इसकी जिम्मेदारी लेने वाली है नहीं। और एग्ज़ाम सेंटर एक दिन पहले देख लें आपका कौन शिफ्ट में है, जो भी शिफ्ट में है, फर्स्ट शिफ्ट में हो, सेकेंड शिफ्ट में हो, सेकेंड शिफ्ट में हो या थर्ड शिफ्ट में हो, आप सही से अपना एडमिट कार्ड चेक कर लें, आधार कार्ड ले लें, आधार कार्ड का एक जेरॉक्स ले लें और अपना शिफ्ट चेक करके ही एग्ज़ाम सेंटर पे जाएं। अपने तरफ से फुल प्रिपेयर्ड होके जाएं ताकि आपकी तरफ से कोई ये ना हो जब भी आपसे जेरॉक्स मांगा जाए या आपसे आधार ओरिजिनल आधार कार्ड का आधार कार्ड आप लेके जाएं ताकि अगर वहाँ कुछ भी मांगा जाए तो आप शो कर सकें। तो आइए मैं बता देता हूँ, एक तो एस टी टी का एडमिट कार्ड ज़रूरी है, ठीक है। एडमिट कार्ड आ जाएगा तो आप एडमिट कार्ड ज़रूर ले लें। इसके साथ आधार कार्ड, आधार कार्ड आप ओरिजिनल अपने साथ रखें और आधार कार्ड का एक जेरॉक्स, आधार कार्ड का एक जेरॉक्स अपने साथ रख लें, ठीक है। तो एक तो आधार कार्ड ओरिजिनल और आधार कार्ड का जेरॉक्स रख लें, एक फ़ोटो भी अपने साथ रख लें, जो आप फ़ोटो ऑनलाइन एप्लीकेशन करते समय ऑनलाइन एप्लीकेशन करते समय जो आपने फ़ोटो अपलोड किया है वो फ़ोटो एक रख लें, इनकेस अगर आपसे मांगा जाए तो आप आराम से दे सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये पता ही है कि ये ये वाला एग्ज़ाम बिहार एस टी टी का जो एग्ज़ाम अभी नौ सितंबर से शुरू होने वाला है, बिल्कुल ही ऑनलाइन होने वाला है। और इसका एग्ज़ाम टी सी एस यानी Tata consultancy service ion digital zone में होगा, तो ऑनलाइन ही होगा और कंप्यूटर बेस्ड होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। तो आप उसके लिए प्रिपेयर रहें और तैयारी करते रहें। बेस्ट ऑफ लक सभी के लिए। और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि कोई भी अपडेट आए तो आप तक वो पहुंचे, ठीक है।